बदले की आग में धदक रहे थे रोहित और सूरिया, कुल्दीप और अक्सर पटेल ने अकेले दम पर पलट दिया पूरा खेल, भारतिय शेरों ने तोड़ा इंग्लेंड का घमन, पहले शर्त लगा कर रोहित और सूरिया ने मचाई तबाही, फिर अक्सर पटेल और कुल्द बदले की आग में धदक रहे थे भारतिय शेर, तीस मिनट में अंग्रेजों को कर दिया धेर, शांसे वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुचा हिंदुस्तान, आस्ट्रेलिया के बाद भारतिय शेरों ने इंग्लेंड के घमन को चकना चूर कर दिया है, आदी रात में अक्सर पटेल और कुल्दीफ याद अब तबाही मचा रहे थे और इंग्लेंड के बलेबास थरतर कापते रहे, भारत के हर खिलाडी के सीनी में एक दो साल से बदले की आग धदक रही थी, पहले रोहित और सूरिया की दहार से स्टेडियम गूंज उठा, चौके का ऐसा तूफान जिसे अंग्रेज सारी जिंदगी नहीं भूल पाएंगे, जौस बटलर ने टॉस जीत कर भारतिय टीम को पहले बलेबासी के लिए ललकारा था, रोहित और व्राट की ओपनिंग जोड़ी मैदान में आती है, रोहित शर्मा ने आते ही अटैक शुरू कर दिया था, लेकिन छककर जड़ने के बाद व्राट कोली क्लीन बोर्ड हो गए, उनके पीछे पीछे चारन बनाकर इशब पंत भी पवेलियन चले गए, पावर प्ले के अंदर ही भारत को दो बड़े जटके लग चुके थे, लेकिन रोहित शर्मा ने अभी हार नहीं मानी थी, मुश्किल पि जादव ने भी 47 रनों की ताबर तोड़ पारी खेली थी, अंत में हार्दिक पाणिया ने 13 गेंदों में 23 रन ठोक कर भारत का स्कोर 150 के पार पहुचा दिया था, बारिश के बीच मुश्किल हालात में भारतीय टीम ने 171 रनों का स्कोर बना कर खड़ा कर दिया था, आदी रात में पूरी दुनिया सैमी फाइनल के इस माहा मुकाबले को सांसे थाम कर देख रही थी, फिर स्वाट के साथ जोश बटलर ओपनिंग के लिए मैदान में आते हैं, बटलर को लगा था आसान टारगेट है, आसानी से जीच जाएंगे, लेकिन बदले की आग में धदक र बटलर को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया, इसके बाद बुमरा ने कहर भर पाया और फिलिप सॉट को पांच रन के मामूली स्कोर पर बोल्ड कर दिया, मुईन अली भी आठ रन के स्कोर पर अकसर पटल की फिर्की के जाल में फज गए, जौनी ब्रस्टो तो खाता भी अकसर पटल ने पहले ही गेन पर जौनी ब्रस्टो को बोल्ड कर दिया, सैम करन का भी यही हाल हुआ, दो रन के स्कोर पर सैम करन भी कुल्दी प्यादब का शिकार बन गए, आठ ओवर में पचास रन के स्कोर पर इंग्लैंड की आधी टीम पवेलियन लॉड गई थी, बार खरती चली गई, और भारती शेरों ने 222 की हार का हिसाब बराबर कर लिया, इस जीत के साथ टीम इंडिया वर्ल कप के फाइनल में पहुँच गई है, जहां भारत का महा मुकाबला साउथ अफरीका की टीम से होगा, भारत की जीत पर आप क्या कहेंगे, कॉमेंट करके जूर बताएं